अभिमान ग्यान का नाश करता है पंडेत सूरज नरायर सास्त्री बैराड तरसील के ग्राम देवपुरा में श्रीमत भागवत कथा कि पांचवे दिन पंडिस सूरज नारायर स्वास्त्री ने अपनी स्री मुख से भक्तों को पदेश देते हुए कहा अभिमान हमेशा ग्यान का नाश करता है अतार्त अभिमान में वक्त की सोचने की चमता छेड़ हो जाती है और ग्यान सूने हो जाता है तब अभिमान चरम पर पहुंचता है प्रभु ने जब जब उसका नास किया है चाहे वारावण हो या कंस या उनके प्रिभक्त अरजुन ही क्यों नहों बता दे की नौ दुर्गा से ठीक एक दिन पहले आठ चार दोहजार चौबिस को बैराड तहसिल के ग्राम देवपुरा में श्रीमत भागवत कथा कायोजन प्रारम हुआ जिसमें मुख्य यजवान भारोसी राजक ने कथा कायोजक पंडित सूरज नारायन सौसरी के श्री मुख्य से दिया और सबको समोधन करते हुए कहा कि प्रभु की प्रभूता का रोज रमण कर आप भी आनन दुछाएं बैराड से धरमें सर्मा की रिपूर्ट